नारैन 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 श्रीमद भागवत दश्रम इसकंद अथ चतुर दशोत्यायः म्रहमाजी के द्वारा बगवान की इस्तुती अंजली बांध कर बड़ी नम्रता और एकाद्रता के साथ गदगद वानी से वे बगवान की इस्तुती करने लगे नौमिप्यते प्रवपुषे तडिदंबराय, गुन्जावतंस परिपेच्छलसन मुखाय, वन्यास्रजे कवलवेत्र विशान वेणू, लक्ष्माश्रिये मृदुपदे पशुपांग जाय ब्रह्माजी ने स्थूति की, प्रभो एक मात्र आप ही स्थूति करने योग्य हैं, मैं आपके चरणों में नमस्कार करता हूं आपका यह शरीर वर्षा कालीन मेग के समान श्यामल है इस पर इस्थिर बिजली के समान जिल मिल जिल मिल करता हुआ इतांबर शोभा पाता है आपके कले में गुंगची की माला, कानों में मकराकृती कुंडल तथा सिर पर मोर पंकों का मुखुट है इन सब की कांती से आपके मुख पर अनोखी छटा छिटक रही है वक्षा स्थल पर लटकती हुई वनमाला और ननही सी हथेली पर दैही भात का गौर पगल में बेंच और सिंगी तथा कमर की भेंट में आपकी पहचान बताने वाली बांसुरी शोभा पा रही है आपके कमल से सुकोमल परम सुकुमार चरण और यह गोपाल बालक का सुमधुर वेश मैं और कुछ नहीं जानता बस मैं तो इन ही चरणों पर नोच्छावर हूँ स्वयम प्रकाश परमात्मन आपका यह श्रीविक्रह भक्त जनों की लालसा अभिलाशा पूर्ण करने वाला है यह आपकी चिन्दमई इच्छा का मूर्ती मान स्वरूप मुझे पर आपका साक्षात पृपा प्रसाद है मुझे अनुग्रहीत करने के लिए ही आपने इसे प्रकट किया है कौन कहता है कि यह पंच भूतों की रचना है प्रभो यह तो अप्राकृत शुद्ध सत्व मैं है मैं या और कोई समाधी लगा कर भी आपके इस सच्चिदानन्द विग्रह की महिमा नहीं जान सकता फिर आत्मानन्दानुभव स्वरूप साक्षात आपकी ही महिमा को तो कोई एक आग्र मन से भी कैसे जान सकता है प्रभो जो लोग ग्यान के लिए प्रियत्न न करके अपने स्थान में ही इस्तित रहकर केवल सतसंग करते हैं और आपके प्रेमी संत पुरुषों के द्वारा गाई हुई आपकी लीला कथा का जो उन लोगों के पास रहने से अपने आप सुनने को मिलती है शरीर वाणी और मन से विन्यावनत होकर सेवन करते हैं यहां तक कि उसे ही अपना जीवन बना लेते हैं उसके बिना जी ही नहीं सकते प्रभो यद्यपी आप पर तिरलोकी में कोई कभी विजय नहीं प्राप्त कर सकता फिर अभी वे लोग आप पर विजय प्राप्त कर लेते हैं आप उनके प्रेम के अधीन हो जाते हैं भगवन आपकी भगती सब प्रकार के कल्यान का मूल स्रोत पुद्गम है जो लोग उसे चोड़कर केवल ज्यान की प्राप्ती के लिए श्रम उठाते हैं और दुख पाते हैं उनको बस कलेश ही कलेश हाथ लगता है और कुछ नहीं जैसे ठोथी भूसी कूटने वाले को केवल श्रम ही मिलता है चावल नहीं स्टेयह स्रुतिम्भक्ति मुदस्यते विभोव क्लिश्यंतिये केवल बोधलब्धये तेशामसवक्लेशल एवशिष्यते नान्यत्यता स्थूलतुशाव घातिनाम हे अच्चुत हे अनन्त इस लोक में पहले भी बहुत से योगी हो गए हैं जब उन्हें योगादी के द्वारा आपकी प्राप्ति न हुई तब उन्होंने अपने लोकिक और वैदिक समस्त कर्म आपके चरणों में समर्पित कर दिये उन्ह समर्पित कर्मों से तथा आपकी लीला कथा से उन्हें आपकी भक्ती प्राप्त हुई उस भक्ती से ही आपके स्वरूप का ज्यान प्राप्त करके उन्होंने बड़ी सुगमता से आपके प्रमपद की प्राप्ति कर ली ये अनंत आपके सगुन निर्गुन दोनों स्वरूपों का ज्यान कठिन होने पर भी निर्गुन स्वरूप की महीमा इंद्रियों का प्रत्याहार करके शुद्ध अंतह करण से जानी जा सकती है जानने की प्रक्रिया यह है कि विशेश आकार के बरित्याग पूर्वक आत्माकार अंतह करण का साक्षाकार किया जाए यह आत्माकारता घट पट आदी रूप के समान ये नहीं है प्रत्युत आवरण का भंग मात्र है यह साक्षाकार यह ब्रह्म है मैं ब्रह्म को जानता हूँ इस प्रकार नहीं किन्तो स्वयम प्रकाश रूप से ही होता है परन्त भगवन जिन समर्थ पुरुषों ने अनेक जन्मों तक परिश्रम करके पृत्यु का एक एक परमानू आकाश के हिमकन ओस की बूंदें तता उसमें चमकने वाले नक्षत्र एवं तारों तक को गिन डाला है उनमें भी भला ऐसा कौन हो सकता है जो आपके सबुन स्वरूप के अनन्त गुनों को गिन सके प्रभो आप केवल संसार के कल्यान के लिए ही अवतीर्ण हुए हैं तो भगवन आपकी महिमा का ज्यान तो बड़ा ही कठिन है इसलिए जो पुरुष छण छण पर बड़ी उत्सुकता से आपकी कृपा का ही भली भांती अनुभव करता है और प्रारब्द के अनुसार जो कुछ सुख या दुख प्रब्द होता है उसे निर्विकार मन से भोग लेता है एवं जो प्रेम पूर्ण रदयो गदगद वानी और फुलकित शरीर से अपने को आपके चरणों में समर्पित करता रहता है इस प्रकार जीवन व्यतीत करने वाला पुरुष ठीक वैसे ही आपके परमपद का अधिकारी हो जाता है जैसे अपने पिता की संपत्ती का पुत्र तत्ते नुकंपां सुसमीचमाणों भुञ्जान एवात्मकृतं विपाकं रिद्वागवपु भेर्विदधन नमस्ते जीवेतयो मुक्तिपदे सदायभाव प्रभो मेरी कुटिलता तो देखिये आप अनन्त आदिपुरुष परमात्मा है और मेरे जैसे बड़े-बड़े मायाली भी आपकी माया के चक्र में है फिर भी मैंने आप पर अपनी माया भैला कर अपना ऐश्वरिय देखना चाहा प्रभो मैं आपके सामने हूँ ही क्या क्या आग के सामने चिनगारी की भी कुछ गिनती है बगवन मैं रजोगुण से बपन्न हुआ हूँ आपके स्वरुप को मैं ठीक ठीक नहीं जानता इसी से अपने को आपसे अलग संसार का स्वामी माने बैठा था मैं अजन्मा जगत करता हूँ इस माया कृत मोह के घने अंधकार से मैं अंधा हो रहा था इसलिए आप यह समझ कर कि यह मेरे ही अधीन है मेरा पृत्य है इस पर प्रपा करनी चाहिए मेरा अबराद जमा के जी मेरे स्वामी प्रकृति महतत्व अहंकार आकाश वायू अगनी जल और प्रित्वी रूप आवरणों से गिरा हुआ यह प्रह्मांड ही मेरा शरीर है और आपके एक एक रोम के छिद्र में ऐसे ऐसे अगनीत प्रह्मांड उसी प्रकार उड़ते पढ़ते रहते हैं जैसे जरोखे की जाली में से आने वाली सूर्य की किर्णों में रज के छोटे छोटे परमाणू उड़ते हुए दिखाई पढ़ते हैं कहां अपने परिमान से साढ़े तीन हाथ के शरीर वाला अज्यन्त चुद्र में और कहां आपकी अनन्त महिमा प्रित्तियों की पकड में न आने वाले परमात्मन जब बच्चा माता के पेट में रहता है तब अज्यान वश अपने हाथ बैर पीटता है परन्त क्या माता उसे अपराद समझती है या उसके लिए वह कोई अपराद होता है है और नहीं है इन शब्तों से कही जाने वाली कोई भी वस्तू ऐसी है क्या जो आपकी कोख के भी तरफ न हो सुतियां कहती है कि जिस समय थीनों लोक प्रलयकालीन जल में लीन थे उस समय उस जल में इस्थित श्री नारायन के नाधी कमल से ब्रह्मा का जन्म हुआ उनका यह कहना किसी प्रकार असत्य नहीं हो सकता तब आप ही बतलाईए प्रभो क्या मैं आपका उत्र नहीं हूँ प्रभो आप समस्त जीवों के आत्मा है इसलिए आप नारायन है जीवों के आश्रे हैं आप समस्त जगत के और जीवों के अधीश्वर है इसलिए आप नाराएन हैं, जीवों के प्रवर्तक हैं, आप समस्त लोकों के साक्षी हैं, इसलिए भी नाराएन हैं, जीवों को जानने वाले हैं. नर से उत्पन्न होने वाले जल में निवास करने के कारण जिने नारायन कहा जाता है देवी आपके एक अंश ही है वह अंश रूप से दीखना भी सत्य नहीं है आपकी माया ही है बगवन यदि आपका वह विराट स्वरूप सच मुच उस समय जल में ही था तो मैंने उसी समय उसे क्यों नहीं देखा जबकी मैं कमल नाल के मार्ग से उसे सव वर्षों तक जल में ढूंडता रहा फिर मैंने जब तपश्या की तब उसी समय मेरे हृदय में उसका दर्शन कैसे हो गया और फिर कुछ एक्षणों में वह उन्ह क्यों नहीं दीखा अंतरधान क्यों हो गया माया का नाश करने वाले तभो दूर की बाद काउन करे अभी इसी अवतार में आपने इस बाहर दीखने वाले जगत को अपने पेट में ही दिखला दिया जिसे देख कर माता यशोदा चकित हो गई थी इससे यही तो सिद्ध होता है कि यह संपूर्ण विश्व केवल आपकी माया ही माया है जब आपके सहित यह संपूर्ण विश्व जैसा बाहर दीखता है ऐसा ही आपके उदर में भी दिखा तब क्या यह सब आपकी माया के बिना ही आप में प्रतीत हुआ अवश्य ही आपकी दिला है उस दिन की बात जाने दीजिए आज की ही लीजिए क्या आज आपने मेरे सामने अपने अतिरिक्त सम्पूर्ण विश्वकों अपनी माया का खेल नहीं दिखलाया है पहले आप अकेले थी फिर संपूर्ण वाल बाल बचड़े और चड़ी छीके भी आप ही हो गए उसके बाद मैंने देखा कि आपके वे सब रूप चतुरबुज हैं और मेरे सहित सब के सब तत्व उनकी सेवा कर रहे हैं आपने अलग-अलग उतने ही ब्रह्मांडों का रूप भी धारण कर लिया था परन्तु अब आप केवल अपरिमित अद्विदीय ब्रह्म रूप से ही शेश रह गए हैं जो लोग अज्यानवश आपके स्वरूप को नहीं जानते उनी को आप प्रपृति में इस्थित जीव के रूप से प्रतीत होते हैं और उन पर अपनी माया का परदा डाल कर स्ष्ठी के समय मेरे रूप से अर्थात ब्रह्मा रूप से पालन के समय अपने विष्णू रूप से और संहार के समय रुद्र के रूप में प्रतीत होते हैं प्रभो आप सारे जगत के स्वामी और विधाता हैं अजन्मा होने पर भी आप देवता रिशी मनुष्य पशुपच्छी और जलचर आदी योनियों में अवतार ग्रहन करते हैं इसलिए कि इन रूपों के द्वारा दुष्ट पुरुषों का घमंड तोड़ दें और सत पुरुषों पर अनुग्रह करें भगवन आप अनंद परमात्मा और योगेश्वर हैं जिस समय आप अपनी योग माया का विस्तार करके लीला करने लगते हैं उस समय क्रिलोकी में ऐसा कौन है जो यह जान सके कि आपकी लीला कहां किसलिए कब और कितनी होती है इसलिए यह संपूर्ण जगत सप्न के समान असत्य अज्ञान रूप और दुख पर दुख देने वाला है आप परमानंद परमज्ञानस्वरूप एवं अनंद हैं यह माया से उत्पन एवं मिलीन होने पर भी आप में आपकी सत्ता से सत्य के समान पतीत होता है प्रभो आप ही एक अमत्र सत्य हैं क्योंकि आप सब के आत्मा जो हैं आप पुरान पुर्श होने के कारण समस्त जन्म आदी विकारों से रहित हैं आप सयम प्रकाश हैं इसलिए देश, काल और वस्तु जो पर प्रकाश हैं किसी प्रकार आपको सीमित नहीं कर सकते आप उनके भी आदी प्रकाशक हैं आप अभिनाशी होने के कारण नित्य हैं आपका आनंद अखंडित हैं आप में नैतो किसी प्रकार का मल हैं और न अभाव आप पूर्ण एक हैं समस्त उपादियों से मुक्त होने के कारण आप अम्रत स्वरूप हैं आपका यह ऐसा स्वरूप समस्त जीवों का ही अपना स्वरूप है जो गुरू रूप सूर्य से तत्वज्ञान रूप दिव्वत्रिष्टी प्रक्त करके उससे आपको अपने स्वरूप के रूप में साक्षा कार कर लेते हैं वे इस जूठे संसार सागर को मानों पार कर जाते हैं संसार सागर के जूठा होने के कारण इससे पार जाना भी अविचार दशा की दिश्टी से ही है जो पुरुष परमात्मा को आत्मा के रूप में नहीं जानते उन्हें उस अज्ञान के कारण ही इस नाम रूपात्म के निखिल प्रपंच की उत्पत्ती का भ्रम हो जाता है किन्तु ज्ञान होते ही इसका आत्यनतिक प्रलय हो जाता है जैसे रस्टी में भ्रम के कारण ही सांप की प्रतीती होती है और भ्रम के निवृत्त होते ही उसकी निवृत्ती हो जाती है संसार, संबंधी, बंधन और उससे मोक्ष ये दोनों ही नाम अज्ञान से कल्पित हैं पस्तव में ये अज्ञान के ही दो नाम हैं ये सत्य और ज्ञानस्वरूप परमात्मा से भिन अस्तित्व नहीं रखते जैसे सूर्य में दिन और रात का भेद नहीं है वैसे ही विचार करने पर अखंड चित्स्वरूप केवल शुद्ध आत्म तत्व में ने बंधन है और ने तो मोक्ष भगवन कितने आश्चर्य की बात है कि आप हैं अपने आत्मा पर लोग आपको पराया मानते हैं और शरीर आदी हैं पराये केंतु उनको आत्मा मान बैचते हैं और इसके बाद आपको कहीं अलग ढूंडने लगते हैं बला अज्यानी जीवों का यह कितना बड़ा अज्यान है यह अनंत आप तो सब के अंतह करण में ही विराजमान हैं क्योंकि यद्यपी रसी में सांप नहीं है फिर भी उस प्रतियमान सांप को नित्या निश्च किये बिना भला कोई सत्पुरुष सच्ची रसी को कैसे जान सकता है अपने वक्त जनों के हराय में स्वयम स्पुरित होने वाले भगवन आपके ज्यान का स्वरूप और महिमा ऐसी ही है उससे अज्यान कल्पित जगत का नाश हो जाता है फिर भी जो पुरुष आपके युगल चरण कमलों का तनिक साधी क्रपाप्रसाद प्राप्त कर लेता है उससे अनुगहीत हो जाता है वही आपकी सच्चिदानंद मही महीमा का तत्व जान सकता है दूसरा कोई भी ज्यान वैरग्य आदी साधन रूप अपने प्रयत्न से बहुत काल तक कितना भी अनुसंधान करता रहे वह आपकी महीमा का यथार्श ज्यान नहीं प्राप्त कर सकता इसलिए भगवन मुझे इस जन्म में दूसरे जन्म में अथवा किसी पशु पक्षि आदी के जन्म में भी ऐसा सोभग्य प्राप्त हो कि मैं आपके दासों में से कोई एक दास हो जाऊं और फिर आपके चरण कमलों की सेवा करूं मेरे स्वामी जगत के बड़े बड़े यग्य श्रिष्टी के आरंब से लेकर अब तक आपको पूर्ण तह त्रिप्त न कर सके परंथु आपने ब्रज की गायों और ग्वालिनों के बचड़े एवं बालक बनकर उनके स्थनों का अम्रत सा दूद बड़े उमंग से पिया है वास्तव में उन्ही का जीवन सफल है वेही अज्यंत धन्या है अहो ति धन्या ब्रजगोर मन्या स्थन्या मृतम पीत मतीवत ते मुदा अहो नंद आदी व्रजवाशी गोपों के धन्या बग्या है पस्तव में उनका अहु बाग्या है याँकि परवानन्द स्वरूप सनातन परिपूर्ण ब्रह्मा आप उनके अपने सगे शम्बंधी और सूरिध है अहो भाग्यम अहो भाग्यम नंद गोप ब्रजव कसाम यनमित्रम परमानंदम पूर्णम ब्रह्म सनातनम ये अच्छुत इन ब्रजवासियों के सौभाग्य की महिमा तो अलग रही मन आदी ग्यारह इंद्रियों के अदिष्ठात्री देवता के रूप में रहने वाले महादेव आदी हम लोग बड़े ही भग्यवान हैं क्योंकि इन ब्रजवासियों की मन आदी ग्यारह इंद्रियों को प्याले बना कर हम आपके चरण कमलों का अम्रत से भी मीठा मदिरा से भी मादक मधूर मकरंद रसपान करते रहते हैं जब उसका एक एक इंद्रिय से पान करके हम धन्य धन्य हो रहे हैं तब समस्त इंद्रियों से उसका सेवन करने वाले प्रजवाशियों की तो बात ही क्या है प्रभो इस व्रजभूमी के किसी वन में और विशेश करके गोकुल में किसी वियोनी में जन्म हो जाए यही हमारे लिए बड़े सोभाग्य की बात होगी क्योंकि यहां जन्म हो जाने पर आपके किसी न किसी प्रेमी के चरणों की धूली अपने उपर पढ़ ही जाएगी प्रभो आपके प्रेमी ग्रजवासियों का सम्पूर्ण जीवन आपका ही जीवन है आप ही उनके जीवन के एक मत्र सर्वस्व हैं इसलिए उनके चरणों की धूली मिलना आपके ही चरणों की धूली मिलना है और आपके चरणों की धूली को तो शुतियां भी अनादिकाल से अब तक लूंड ही रही है तद भूरि भाग्यमिह जन्मकिमप्यटव्भ्याम यद्गो कुले पिकतमांग्रिरजोविशेकं यज्जीवितं तुनिखिलं मगवान मुकुंदस वध्यापियत्पदरजह शुतिम्रिग्यमेव देवताओं के भी आराध्य देव प्रभो इन व्रजवासियों को इनकी सेवा के बदले में आप क्या फल देंगे संपूर्ण फलों के फलस्वरूप आप से बढ़ कर और कोई फल तो है ही नहीं यह सोचकर मेरा चित्त मोहित हो रहा है आप उन्हें अपना स्वरूप भी देकर उरिन नहीं हो सकते क्योंकि आपके स्वरूप को तो उस पूतना ने भी अपने संबंधियों अघासुर बकासुर आदी के साथ प्राप्त कर लिया जिसका केवल वेश ही साध्रीष्त्री का था पर जो हृदै से महान कुरूर थी फिर जिनोंने अपने घर धन, स्वजन, व्रिय, शरीर, पुत्र, प्राण और मन सब कुछ आपके ही चरणों में समर्पित कर दिया है जिनका सब कुछ आपके लिये ही है उन व्रजवासियों को भी वही पल देकर आप कैसे उरिन हो सकते हैं सच्चिदानंद स्वरूप श्याम सुन्दर तभी तक रागत्वेश आदी डोश चोरों के समान सरवस्व अपहर्ण करते रहते हैं तभी तक घर और उसके संबंधी कैद की तरह संबंध के बंदनों में बांध रखते हैं और तभी तक मोह पैर की बेडियों की तरह चकडे रखता है जब तक जीव आपका नहीं हो जाता तावद रागा दयह स्तेनास तावद कारा क्रिहं ग्रिहं तावन मोहोंगरी निगडो यावत क्रिष्ण नते जना रभो आप विश्व के बखेडे से सर्वता रहता हैं फिर भी अपने शर्णागत अक्त जनों को अनंत आनंद वितर्ण करने के लिए प्रित्ती में अवतार लेकर विश्व के समान ही दीला विलास का विस्तार करते हैं मेरे स्वामी बहुत कहने की अवशक्ता नहीं जो लोग आपकी महिमा जानते हैं बे जानते रहें मेरे मन वानी और शरीर तो आपकी महिमा जानने में सर्वता असमर्थ हैं सच्चिदानंद स्वरूप श्रे कृष्ण आप सब के साक्षी हैं इसलिए आप सब कुछ जानते हैं आप समस्त जगत के स्वामी हैं यह संपूर्ण प्रपंच आप में ही इस्तित है आप से मैं और क्या कहूं अब आप मुझे शिकार कीजिए मुझे अपने लोक में जाने की आज्या दीजिए सब के मन प्राण को अपनी रूप माजूरी से आकर्शित करने वाले श्यामसुंदर आप यदुवंश रूपी कमल को विकसित करने वाले सूर्य हैं प्रभो प्रित्वी देवता म्रहमन और पशुरूप समुद्र की अभिवित्ति करने वाले चंद्रम भी आप ही हैं आप पाखंडियों के धर्मरूप रात्रि का गूर अंदकार नश्ट करने के लिए सूर्य और चंद्रमा दोनों के ही समान हैं प्रित्वी पर रहने वाले राक्षिसों के नश्ट करने वाले आप चंद्रमा सूर्य आदी समस्त वेवताओं के भी पर्म भगवन मैं अपने जीवन भर महा कल्प पर्यंत आपको नमस्कार ही करता रहूं। श्री शुकदेव जी कहते हैं परिक्षित संसार की रचाईता प्रहमा जी ने इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण की इस्तूती की इसके बाद उन्होंने तीन बार परिक्रमा करके उनके चरणों में प्रणान किया और फिर अपने गंतव्य इस्थान सत्य लोग में चले भगवान श्री कृष्ण ने प्रहमा जी को विदा कर दिया और बच्णों को लेकर यमुना जी के पुलिन बढ़ाए जहां वे अपने सखा ग्वाल बालों को पहले छोड़ गए थे परिक्षत अपने जीवन सर्वस्व प्राण वल्लव से कृष्ण के वियोग में यद्य पी एक वर्ष वीत गया था तथा पी उन ग्वाल बालों को वह समय आदेक्षण के समान जान पड़ा क्यों न हो वे भगवान की विश्व विमोहिनी यूग माया से मोहित जो हो गए थे जगत के सभी जीव उसी माया से मोहित होकर शास्त्र और आचारियों के बार बार समझाने पर भी अपने आत्मा को निरंतर भुले हुए हैं वास्तव में उस माया की ऐसी ही शक्ति है भला उससे मोहित होकर जीव यहां क्या क्या नहीं भूल जाते हैं पर इक्षित भगवान श्रेक्रिश्न को देखते ही ग्वाल बालों ने बड़ी उतावली से कहा भाई तुम भले आए स्वागत है स्वागत अभी तो हमने तुमारे बिना एक कावर भी नहीं खाया है आओ इधर आओ आओ आनंद से भोजन करो तब हसते हुए भगवान ने ग्वाल बालों के साथ गोजन किया और उने अग्हासुर के शरीर का धाचा दिखाते हुए वन से ब्रज में लौट आये श्री कृष्ण के सिर पर मोर पंक का मनोहर मुकुट और घुंगराले बालों में सुंदर सुंदर मह मह महकते हुए पुष्प गुंत रहे थे नई नई रंगीन धात्वों से श्याम शरीर पर चित्रकादी की हुई थी वे चलते समय रास्ते में पुच्च स्वरसे कभी बांसूरी कभी पत्ते और कभी सिंगी बजाकर वाद्योत्सव में मगन हो रहे हैं पीछे पीछे गुवालबाल उनकी लोकपावन कीर्थी का गान करते जा रहे हैं कभी वे नाम ले लेकर अपने बचडों को बुकारते तो कभी उनके साथ लाड़ लड़ाने लगते मार्ग के दोनों और गोपियां खड़ी हैं जब वे कभी तिर्चे नेत्रों से उनकी नजर में नजर मिला देते हैं तब गोपियां आनंद मुग्द हो जाती हैं इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण ने गोष्ठ में प्रवेश किया परिक्षित उसे दिन बालकों ने रज में जाकर कहां कि आज यशोदा मैया के लाड़ले नंद नंदन नने वन में एक बड़ा भारी अजगर मार डाला है और उससे हम लोगों की रक्षा की है राजा परिक्षित ने कहां ब्रह्म रजवासियों के लिए श्री कृष्ण अपने पुत्र नहीं थे दूसरे के पुत्र थे फिर उनका श्री कृष्ण के प्रती कितना प्रेम कैसे हुआ ऐसा प्रेम तो उनका अपने बालकों पर भी पहले कभी नहीं हुआ था आप कृपा करके बतलाईए इसका क्या कारण है शी शुकदेवजी कहते हैं राजन संसार के सभी प्राणी अपने आत्मा से ही सबसे बढ़ कर प्रेम करते हैं उत्र से धन से या और किसी से जो प्रेम होता है वह तो इसलिए कि वे वस्तु में अपने आत्मा को प्रिय लगती है राजेंद्र यही कारण है कि सभी प्राणीयों का अपने आत्मा के प्रती जैसा प्रेम होता है वैसा अपने कहलाने वाले पुत्र, धन और ग्रह आधी में नहीं होता उन्से पश्रेश्ठो जो लोग बेह को ही आत्मा मानते हैं वे भी अपने शरीर से जितना प्रेम करते हैं पुत ना प्रेम शरीर के संबंधी पुत्र, मित्र आधी से नहीं करते जब विचार के द्वारा यह मालूम हो जाता है यह शरीर मैं नहीं हूँ यह शरीर मेरा है तब इस शरीर से भी आत्मा के समान प्रेम नहीं रहता यही कारण है कि देह के जीर्ण शीर्ण हो जाने पर भी जीने की आशा प्रबल रूप से बनी रहती है यद जीर यद्यपि देहे स्मिन जीविताशा बली यसी इससे यह बात सित्त होती है कि सभी प्राणी अपने आत्मा से ही सबसे बढ़कर प्रेम करते हैं और उसी के लिए इस सारे चराचर जगत से भी प्रेम करते हैं इन स्री कृष्ण को ही तुम सब आत्माओं का आत्मा समझो संसार के कल्यान के लिए ही यूग माया का हश्रे लेकर वे यहां देहधारी के समान जान पड़ते हैं जो लोग भगवान श्री कृष्ण के वास्तविक स्वरूप को जानते हैं उनके लिए तो इस जगत में जो कुछ भी चराचर पदार्थ हैं अधवा इससे परे परमात्मा ब्रह्म नारायन आदि जो भगवत स्वरूप हैं सभी श्री कृष्ण स्वरूप ही हैं श्री कृष्ण के आतिरक्त और कोई प्राकृत अप्राकृत वस्तु है ही नहीं सभी वस्तुओं का अंतिम रूप अपने कारण में इस्तित होता है उस कारण के भी परमकारण है भगवान श्री कृष्णौ तब भला बताओ किस वस्तु को श्री कृष्ण से धिन्न बतलाएं जिन्होंने उन्यकीर्ती मुकंद मुरादी के पदबल्लव की नौका का आश्रे लिया है जो कि सत्पुर्षों का सरवस्व है उनके लिए यह भवसाकर बचडे के खुर के गड़े के समान है उन्हें परमपद की प्राक्ति हो जाती है और उनके लिए विपत्तियों का निमास स्थान यह संसार नहीं रहता परिक्षित तुमने मुझे से पूछा था कि भगवान के पांच में वर्ष की लीला ग्वाल बालों ने छटे वर्ष में कैसे कही उसका सारा रहस्य मैंने तुम्हें बतला दिया भगवान श्रे कृष्ण की ग्वाल बालों के साथ वनक्रीडा अगासुर को मारना हरी हरी घास से युक्त भूमी पर बैट कर भोजन करना अप्राकृत रूपधारी बचडों और ग्वान बालों का प्रकट होना और प्रह्माजी के ग्वारा की हुई इस महान इस्तुती को जो मनुष्य सुनता और कहता है उस उसको धर्म अर्थ काम और म मुक्ष की प्राप्ति हो जाती है परिक्षित तिस प्रकार श्री कृष्ण और बल राम ने कुमार अवस्था के अनुरूप आंकर मिचाउनी सेतु बंधन बंदरों की भांती उचलना पूदना आदि अनेकों लीलाएं करके अपनी कुमार अवस्था ब्रज में ही त्याग नारायन, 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 नारा